Hey everyone, my name is Swati, your English educator from Magnet Brains और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी सप्लिमेंटरी रीडर कौन से क्लास की सिक्स स्टांडर्ड की and the name of the book is A Pact with the Sun अब इस बुक में हमारे पास स्रिफ 10 चाप्टर्स हैं and all the chapters are going to teach you some or the other very interesting and very useful thing कुछ बहुत ही interesting, कुछ बहुत ही ज़ादा जरूरत की चीज़ें क्योंकि हमारी लिए ऐसी आपने बहुत अच्छी पढ़ाई कर लिया बहुत intelligent हो सब कुछ है बढ़ क्या आप एक अच्छे इंसान हो और ये कब आता है ये जो हम एक अच्छे इंसान है कैसे पढ़ा चलता है अगर हमारी moral values बहुत strong है तो बहुत सारी ऐसी stories होती है जब आप उनको सुनते हो तो आपको बहुत कुछ realize होता है आप बहुत कुछ सोचने लग जाते हो और जब आप सोचते हो और कुछ अच्छा सोचते हो अच्छे बन जाते हो So on that note we are going to start with this chapter The name of our first chapter is A Tale of Two Birds Tale का मतलब क्या होता है Story, एक कहानी So हम यहाँ पे दो बर्द की कहानी सुनने वाले है हमने हमेशा सुना है ममा पापा कहते हैं पेर्याँ टीचर्स कहते हैं कि हमेशा हमको अच्छी कंपनी में रहना चाहिए मतलब हमारी संगत बहुत अच्छी होनी चाहिए जैसी संगत वैसी रंगत So अगर आप अच्छे लोगों के साथ उठते हो बैठते हो उनसे बात करते हो तो क्या होता है आपकी सोच वैसी हो जाती है अगर ऐसे में ही आप में भी उतने अच्छे लोगों के साथ नहीं नेगेटिव लोगों के साथ उठोगे बैठोगे या समबड़ी हूँ हाज अवरी कानिंग माइंड में भी उतना अच्छा उनका जो है बहेवियर नहीं है तो क्या होगा वो चीज आपके उपर भी रिफ्लेक्ट करेगी तो इस वाली स्टोरी के बाद जब हम पढ़ लेंगे तो हमें यही चीज समझ में आएगी तो लेट स्टार्ट विदा फर्स चाप्टर अटेल अफ टू बर्ड्स बिफोर वी यह क्या हो टाए यह एक इख वी बडले मतलब्स है जो आपने दो बड्स के साथ रहती है जो अपनी दो jon है उसकी दो क्या बोल सकते हम की दो डॉर्टर वर्ड होती है या सहन बर्ड होती है उनके साथ वो रहती है और एक बार बहुत बुरा सा स्टॉम आता है मतलब बहुत बुरा सा तूफान आता है और उसमें उसकी जो मदर होती है उन दोनों की जो मदर होती है उसकी टेथ हो जाती है और यह जो दोनों बर्ड्स होती है यह सेपरेट हो जाते हैं फिर इनका जो य में क्या impact आता है इनकी सोच में क्या impact आता है वही हमें इस कहानी में पढ़ने वाले हैं there once lived a bird and her two newborn babies in a forest okay to a bar a car bird रहती थी mother bird और उसके साथ उसकी newborn two एकदम नहीं नहीं चुटी चुटी सी birds उतके साथ रहती थी they had a nest in a tall shady tree and there the mother took care of her little ones day and night उनका घौसला कहां पे था उनका जो nest था एक बहुत बड़े से टॉल shady tree में था मतलब वो काफी घना था और वहां पे जो उसकी mother थी जो mother bird थी वह अपने दोनों babies का बहुत ख्याल रखती थी one day there was a big storm there was thunder lightning and rain and the wind blew down many trees एक बार किया हुआ बहुत गंदा तूफान आया उसकी वज़े से वहां पे थंडर था मतलब एकदम बिजली चमक रही थी और बहुत आवाजें आ रही थी बहुत जादा बारिश हो रही थी and the wind blew down many trees और जो wind है उसने बहुत सारी जो trees थी उन्हें अप्रूट कर दिया मतलब उन्हें नीचे गिरा दिया तो यहां पे to make fall मतलब उन्हें नीचे गिरा दिया the tall tree in which the birds lived also came down अब यह जो बड़ा सा tree था जहां पे यह birds अपनी babies के साथ रहती थी वो भी नीचे आ गया गिर गया वो भी a big heavy branch hit the nest and kill the bird अब क्या हुआ जब वो पेड नीचे गिरा तो उसके उपर एक बहुत भारी सा branch गिर गया जो पेड की जो शाखाएं होती है उन्हें branch कहते हैं तो एक branch जो था वो उसके nest पे गिर गया और जो mother bird थी उसकी death हो गई fortunately for the baby birds the strong wind blew them away to the other side of the forest लेकिन fortunately मतलब with good fortune or luck मतलब अच्छा हुआ उनके साथ क्या अच्छा हुआ उनके साथ अटलीस्ट वो बच गए और जो strong wind चल रही थी जो इतनी जो से हवा चल रही थी उसने क्या किया उड़ा के एक forest के दूसरे पार्ट में लेके चले गई वो हवा one of them came down near the cave where a gang of robbers lived अब जब वो हवा उड़ा रही थी तो क्या है अब ऐसा तो नहीं है कि हवा उड़ा के दुनों को एक साथ ही रख देगी क्या हुआ जब हवा तो एक कहां पे जाके गिरा एक गिरा एक के पास जहां पे एक gang of robbers मतलब जो चोर और लुटेरे होते हैं वो रहते थे दा अधर लांड़ा आउटसाइड आउटसाइड एक रिशी का आश्रम था वो वहां पे जाके गिरी देज पास्ट अब बेबी बर्स बिकेम बेग बर्स अब देज बीते गए अब ये जो चोटी चोटी बर्स थी ये फाइनली बेग गरोन बर्स हो गई अब उस कांट्री का जो किंग था एक बार शिकार करने हंट मतलब क्या होता है शिकार करने के लिए फॉरस्ट में गया तो उन्होंने क्या किया वो शिकार करने गए तो वहां उन्होंने रेखा एक डियर को एक हिरन को अब वो उसका पीछा करने लग गए डियर एकदम घने जंगल के अंदर चला गया उसका पीछा करते करते वो भी घने जंगल के अंदर चले गए Soon the king lost his way and did not know where he was थोड़ी दे बाद क्या हुआ, king जो था वो अपने रास्ता भटक गई और अब उन्हे नहीं पता था वो exactly कहां पे है He rode on for a long time till he came to the other side of the forest वो खूब चलते गए, चलते गए, चलते गए और बहुत टाइम बाद वो forest के पूरे दूसरे कोने में आ गए थे Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave अब वो बहुत थक गए थे, तो क्या हुआ, उन्होंने अपने घोड़े से उतरे और वहाँ पे एक गुफा थी, cave मतलब होता है गुफा उस cave के बगल में एक tree था तो वहाँ पे जाके relax होके बैट गए Suddenly he heard a voice cry out, तभी उन्होंने एक आवाज सुनी Quick, hurry up, there is someone under the tree, come and take his jewels and his horse क्या आवाज आई, अरे जल्दी करो, यहाँ पे tree के नीचे कोई बैठा हुआ है फटाक से आओ और उसके पूरे jewels ले लो और उसका horse भी ले लो Hurry, or else he will slip away, जल्दी आओ, जल्दी आओ, वरना यह निकल जाएगा The king was amazed, king surprise हो गया, कि यह कौन है, किसने बोला यह He looked up and saw a big brown bird on the tree under which he was sitting तो उन्होंने जैसी उपर देखा कि आवाज कहा है, यह तब देखा, उन्होंने उपर एक बड़ी इसी brown color की चुडिया बैठी हुई थी, और वो कह रही थी He also heard faint noises issuing from the cave, और तब ही उसने क्या सुना कि ने, कि मतलब faint noises मतलब जब हमें कोई बहुत दूस से बात कर रहा है, तो हमें थोड़ी थोड़ी आवाज आने लगती है तो वैसी faint noises, clearly नहीं समझ में आ रहा था, वो लोग क्या कह रहे हैं लेकिन उन्हें faint noises आने लग गई कहां से, cave के अंदर से, जिसे cave के अंदर से कोई आ रहा है He quickly got onto his horse and rode away as fast as he could उन्होंने क्या किया, वो तुरंत अपने घोड़े पे बैठे और निकल गए वाहां से, जितनी जल्दी हो सके The king was amazed to hear a similar voice again He came to know the bird's true story, he met the rishi who explained the behavior of each bird अब ये चीज़ हम आगे chapter में पढ़ने वाले Soon he came to a clearing which looked like an ashram अब क्या हुआ, king को जैसे वो obviously उनको tension हो गया वहां से तो वो निकल गए वहां से, अब he started riding and riding और थोड़े ही आगे जाके उनको एक खाली मैदान जिसा दिखा और जो की एक आश्रम की तरह दिख रहा था अब वो कहां पहुंच गए थे, वो रिशी के आश्रम में पहुंच गए थे The king tied his horse to a tree and sat down in its shade तो king ने क्या किया, उन्होंने अपने घोडे से उत्रे और घोडे को एक जगा बांदा हो जाके आराम से वो एक जगा बैठ गए Suddenly he heard a gentle voice announce अब वो जस पेड के निचे जाके बैठे थे, उस पेड के उपर से उन्हों उनको एक बहुत ही gentle मतलब एक बहुत ही प्यार भरी आवाज आई Welcome to the ashram sir, please go inside and rest The rishi will be back soon, there is some cold water in the pot Please make yourself comfortable अब उस आवाज ने क्या कहा? कि please आप जो हो हमारे ashram में आपका स्वागत है आप प्लीज अंदर जाके rest करो जो रishi हैं, जिनका यह आश्रम है, वो थोड़ी दिर में वापस आजाएंगे और जो वहाँ सामने जो pot रुखा है, उसमें थोड़ा सा थंडा पानी है Please make yourself comfortable मतलब, please make yourself comfortable मतलब, आप comfortably वहाँ जाके बैठो और relax करो The king looked up and saw a big brown bird in the tree King ने फिर से देखा, आवास कहां से आ रही है तो उनने क्या देखा, वहाँ पे एक बहुत बड़ी सी brown color की चड़िया बैठी थी, वह ही कह रही थी He was amazed This one looks like the other bird outside the cave He said to himself loudly वो फिर से surprise हो गए देखके तो उनने बोला, अरे यह तो exactly वैसी ही चड़िया है जो cave के बाहर वाले पेड़ पे बैठी हुई थी और यह उन्होंने काफी जोर से बोला You are right sir answered the bird bird ने क्या कहा, आप सही कह रहे हो He is my brother but has made friends with robbers वो मेरा भाई है, लेकिन उसने क्या किया है उसने robbers के साथ जो है दोस्ती कर लिया, robbers का मतलब जो लुटे दे होते हैं He now talks as they do और अब वो कैसी बात करता है, जैसे वो बात करते है वैसे वो भी बात करता है He doesn't talk to me anymore और वो अब मुझसे बात नहीं करता बिलकुल भी Just then the Rishi entered the ashram और तभी क्या हुआ, जो Rishi जिनका ashram था वो आए वहाँ पे Welcome sir He said to the king Please come inside and make yourself at home उन्होंने क्या बोला अरे आईए आपका स्वागत है Please आप अंदर आईए and make yourself at home Make yourself at home मतलब जैसे हम अपने घर में कितने comfortable होते हैं तो ये एक तरीका है कहने का Just be comfortable हम ये भी कह सकते हैं Make yourself at home You look tired Rest for a while Then you can share my food उन्होंने बोला अरे आप तो बहुत थके हुए लग रहे हैं एक काम करो आप थोड़ा सा rest कर लो फिर जो मेरा खाना है मेरी साथ आप शेर कर ले ना The king told the Rishi the story of the two birds and how each had behaved so differently though they look so alike फिर king ने क्या किया जब वो बैठे हुए थे तो उसने बोला एक इंसान की पहचान किस चीज से होती है कि वो किस तरीके की लोगों की संगत में रहता है आप उस हिसाब से ही उस इंसान की पहचान करते हो That bird has always heard the talk of robbers जिस bird से आप पहले मिले थे वो birds ने हमेशा चोल लुटेरों की ही बाते सुनी है तो वो उसी की तरह बात करती है He imitates them and talks about robbing people वो उनकी नकल करता है He imitates का मतलब कि उसकी नकल करता है तो वो उनकी नकल करता है और जैसी वो लोग बातें करते हैं वैसे ही वो बात करता है This one has repeated what he has always heard और यह जो bird है जो आश्रम के पेड़ पे रहता है वो वही बातें करता है जो उसने हमेशा से सुनी है मतलब जैसे हमारे धर पे बातें होती है He welcomes people to the ashram अब कोई भी आश्रम के दर से जाता है तो वो हमेशा उनको welcome करता है Now come inside and rest अब आप अंदर आजाईए और थोड़ा सा rest कर लीजिए I will tell you more about this place and these birds मैं आपको इस जगह के बारे में और बताता हूँ और इन birds के बारे में भी मैं आपको और बताता हूँ यह एक बहुत छोटी सी story थी A tale of two birds लेकिन इससे समझ में क्या आता है कि हमारे लिए बहुत important है कि हम अपने friends हम कैसे लोगों को choose कर रहे हैं वो हम पर depend करता है क्योंकि हम जैसे लोगों के साथ रहेंगे हमारे जो thought process है हमारे जो thoughts है हमारी सोच जो है वो उनके जैसी ही हो जाएगी इसलिए हमारे parents और हमारे teachers हमेशा हमको बोलता रहते हैं अच्छी company में रहो जो लोग बहुत अच्छे से अपना homework complete करते हैं बहुत अच्छे से पढ़ाई करते हैं खेलने में भी बहुत अच्छे होते हैं मतलब वो लोग बहुत energetic होते हैं और उनके अंदर honesty होती है लेकिन इसी की जगह आप ऐसे लोगों के साथ रहोगे जो लोग करेंगे आदे यार क्या ज़रत यार पढ़ाई करने की छोड़ना चलना खेल के आते हैं या यह क्या रहे मैं तो examine cheat कर लूँगा मुझे तो कोई tension नहीं है अब ऐसे लोगों के साथ रहोगे तो क्या होगा हमारे thoughts भी उनके जैसे हो जाएंगे So it's on you आप कैसे लोगों से दोस्ती करते हो और आप अपनी कैसी company में आप अपने आपको आगे बढ़ाते हो जो भी इंसान आपको growth में help करे वो अच्छा लेकिन जो आपको downfall ले जाएं मतलब आपको नीचे की तरफ खींचे वो सही नहीं है So guys that was our story A Tale of Two Birds and now we are going to do the NCRT solutions How did the two baby birds get separated? अब हमने पूरी चाप्टर तो पढ़ लिए अच्छे से तो ये दोनों birds जो थे कैसे separate हुए थे? ये birds कैसे separate हुए थे? जो बहुत भयंकर जो से storm आया था वो इनको इनकी mother जो है उसमें उनकी death हो गई थी और उसके बाद ये लोग जो थे उड़के दूसी दूसी जगा चले गए थे लेकिन लिखेंगे हम इसको बहुत proper तरीके से जिसमें हम बताएंगे ताट पहले वो अपनी mother bird के साथ रहते थे फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ इस तरीके से भीस answer को लिखने वाले ये हम क्यों explain कर रहें क्योंकि हमें one line answers नहीं लिखने we have to make sure कि हमारा जो answer जितनी भी marks का रहा है उस marks के हिसाब से हम answers लिखें ये हो गया mother first point one day a big storm blew, the tree came down the mother bird was killed अच्छा ये पूरा जो है ना एक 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 इस लाइक a story तो वो story याद रखने है पहले क्या होता था ये लोग एक बहुत बड़े से ट्री में अपनी mother के साथ रहते थे फिर क्या हुआ एक बहुत बड़ा storm आया उसके बाद जो ट्री था वो नीचे आगया उसके बाद क्या हुआ ये हो गया सबसे पहले ये हो गया हमारा first point storm आया ये हो गया second point ट्री गिर गया ये हो गया third point mother bird जो थी वो killed मतलब उनकी death हो गया ये हो गया fourth point अब the strong wind blew the two chicks away to the other side of the forest at a little distance from each other मतलब ये दो chicks को उड़ा के वो forest के दूसरे side में लेके गई at a distance from each other ये हो गया हमारा fifth point thus they got separated from each other so five points है साँजर में very easy answer winds बहुत storm मतलब बहुत बड़ा सा storm आया उसके बाद पेड गिर गया उसके अद मादर की death हो गई और उसके बाद जो wind थी वो इतनी जोर से चली कि उसने दोनों जो chicks थे उनको उड़ा के forest के दूसरे end में लेके चले गई और दो थोड़े थोड़े distance में दोनों को छोड़ दिया अब second question क्या है where did each of them find a home अब हमें पता है एक चिडिया को कहां पे घर मिला cave के बगल में जहां उस cave में कौन रहता था gang of robbers और एक चिडिया को कहां घर मिला जिशी के आश्रम के पेड़ पे तो हम वही लिखने वाले हैं one of the young birds came down near a cave a gang of robbers lived there so कहां near a cave जहां पे robbers होते थे यह पहला पॉइंट हो गया the other bird landed landed मतलब क्या जैसे हवार आरी हो आप जाके कहीं जाके गिर गए मतलब एक तरीके से plane जैसे land करता है उस तरीके से आपने land किया तो the other bird landed outside the ashram of a rishi at a little distance so एक outside a cave जहां पे gang of robbers रहते थे एक outside an ashram जहां पे एक रिशी रहते थे answer clear आगे बढ़ते हैं third question what did the first bird say to the stranger अब जो first bird थी उसने राजा से क्या खा stranger कौन है यहां पे राजा है उसने राजा से क्या कहा the first bird saw the stranger and stranger कौन है the king and he called the robbers उसने क्या बोला उसने फटाक से robbers को बोला कि भाया जल्दी से आजाओ और इसके jewels और इसका जो घोडा है उसको लूट लो so he called the robbers to hurry up hurry up rob the man of his jewels and his horse क्या बोला उसने she called the robbers to hurry up and to rob the man rob का मतलब होता है loot ले ना to rob the man of his jewels and horse indirectly he asked the stranger to leave the place at once क्या किया उसने उसने stranger को एक तरीके से क्या बोला कि निकल लोया आप इसे पटाक से अब next question okay so what did the second bird say to him अब question क्या है कि जो second bird से जब रजा मिला तब second bird ने क्या कहा the second bird welcome the king to the ashram उसने क्या किया king को welcome किया आश्रम में then he requested उसने क्या बोला था कि वहाँ पे एक pot रखा है उसमें पानी है आप पी लीजे थोड़ा रेस्ट कर लीजे so he requested the stranger to drink water take rest and make himself comfortable क्या क्या बोला उसने drink water take rest and make yourself comfortable he added that his brother lived in the company of robbers so he talked like them तो जब king ने या पूछा था कि या रे वो मैंने एक और बर्ट को देखा था तब उसने क्या बोला कि हाँ वो मेरा भाई है और वो रॉबर्स के साथ रहता है इसलिए वो उनके जैसे बात करता है so he added that his brother lived in the company of robbers so he talked like them आगे बढ़ते हैं हम question number 5 how did the Rishi explain the different ways in which the birds behaved अब Rishi ने कैसे explain किया Rishi ने बताया कि it's all about the company जो पहला bird है वो robbers की company ने में रहता है इसलिए वो वही बाते दोराता है imitate करता है जो जैसे वो लोग बात करते हैं और यह जो दूसरी bird है यह हमेशा से आश्रम में रही है तो वो वैसे ही imitate करते हैं जैसे बाते यहां पे होती है the king told the Rishi about the different behavior of the two birds यह लिख दिया अब क्या है अब हम question में आते हैं the Rishi explained क्या Rishi ने explain किया that the first bird repeated the words of these robbers जो first bird है उसने क्या किया उसने robbers की बातें जैसे robbers जो बात करते हैं उन्हें repeat किया second bird repeated what he had always heard at the ashram और second bird ने क्या repeat किया जो उसने हमेशा से आश्रम में सुना है their different ways were the results of their company और उनका जो अलग-अलग तरीका था बात करने का यह किस चीज का result था it was a result of their company वो किस तरीके की company में है उस पे उनकी बात्चीत में फरक आया है तो I hope यह समझ में आ गया होगा अब हमारे पास यह last question है यह भी देख लेते हैं which one of the following sums of the story best अब यहां पर three points है a bird in hand is worth two in the bush a bird in hand is worth two in the bush का actual मतलब क्या होता है कि आपके पास जो है जो opportunities है a bird in hand is worth मतलब कि आपके पास इस वक्त हाथ में जो opportunity है वो ज्यादा important है ठीक है कि नहीं मैं न वो वाली यह भी opportunity ले लूँगा यह भी opportunity ले ले लूँगा लेकिन सबस्यादा important क्या है जो है उस पे you have to trust हम इस basis पे नहीं चल सकते कि हम क्या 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 पास सकते है जो हमारे पास है हमें उस पे trust करना चाहिए one is known by the company one keeps कि एक आदमी की पहचान किस्ते होते है वो किस संगत में रहता है a friend in need is a friend indeed मतलब जो ज़रूजट में आपके काम आए वही एक सच्चा दोस्त होता है so जो story है हमारी a tale of two birds इसको कौन सी particular जो इसमें statement है वो clearly define करता है वो है one is known by the company he keeps I hope you got it I hope all these questions were pretty clear to you guys we are done with the first chapter and in our next video we are going to start with the second chapter so stay tuned, stay connected कोई भी डाउट सों तो प्रीस मस्ते पुशली चेगा I will try my level best to sort out all your questions thank you, जल्दी मिलते है bye bye